हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फेरोग्लोबिन बी ट्वेल्व कैप्सूल के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करने के लिए, इसके साथ ही साथ शरीर में खून को बनाने में काफ़ी अच्छे से काम करता है। इसके साथ ही साथ इसे और भी अनेकों प्रकार की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, शारीरिक समस्या से जुड़ी हुई कंडीशनों में। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं फेरोग्लोबिन बी ट्वेल्व कैप्सूल का फ़ायदा क्या है, इसमें जो कॉम्बिनेशन है उस कॉम्बिनेशन का क्या काम है, इसका इस्तेमाल करने का क्या सही तरीका है, क्या नुकसान हो सकता है, किसे नहीं लेना है, यह सभी जानकारी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं फेरोग्लोबिन बी ट्वेल्व कैप्सूल, जो कि मायर्स ऑर्गेनिक कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। पंद्रह कैप्सूल की पैकिंग है और एक सौ दस से एक सौ बीस रुपये की प्राइस में आपके पास के मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं इसमें आपको क्या क्या कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाता है। तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स मिल जाते हैं, जैसे कि iron, zinc, vitamin B six, copper, folic acid, vitamin B twelve जैसे काफ़ी बेहतरीन कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है। तो पहला कॉम्बिनेशन जो कि आयरन मिल जाता है, जो कि खास तौर पे ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करता है, आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है, सेल्स को division, formation, formation division, growth, development में भी काफ़ी अच्छे से काम करता है। ब्लड रेड ब्लड सेल्स को फॉर्मेशन करने में, प्रोडक्शन करने में मदद करता है। इसके साथ ही साथ यह स्किन को नरिशमेंट करता है। रात को देर रात तक जगे रहने की समस्या होती है, स्लीप स्लीप क्वालिटी को इम्प्रूव करता है, नर्वस सिस्टम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ बहुत जल्दी थकावट महसूस होने की समस्या होती है, किसी भी प्रकार का स्टेमिना बहुत ज़्यादा कमी होता है, बहुत जल्दी थकावट महसूस करते हैं, तो उन सभी कंडीशनों में आयरन काफ़ी अच्छे से काम करता है। इसके साथ ही साथ आपको इसमें vitamin B six, folic acid, vitamin B twelve मिल जाते हैं, जो कि खास तौर पे एनीमिया की समस्या को दूर करने में काफ़ी अच्छे से काम करते हैं। फॉलिक एसिड मिल जाता है जो कि रेड ब्लड सेल्स को फॉर्मेशन करता है। इसके साथ ही साथ यह बालों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। समय से पहले बालों का झड़ना या बालों का थिकनेस होना या सफ़ेद होने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी अच्छे से काम करता है। नर्वस सिस्टम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ यह जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उन कंडीशनों में भी दिया जाता है फॉलिक एसिड, जो कि बच्चे के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और मम्मा के लिए भी काफ़ी बेहतरीन होता है। यह दवा को पुरुष भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको विटामिन बी ट्वेल्व मिल जाता है, जो कि हाथ पैरों का सुन्न होना, हाथ पैरों में जलन होना, नसों में कमजोरी होना, मांसपेशियों में कमजोरी होना, इस तरह की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में विटामिन बी ट्वेल्व काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है, मन का चिड़चिड़ापन को दूर करता है। इन सभी समस्याओं में इन सभी कॉम्बिनेशनों को काफ़ी अच्छे से यह काम करता है। इसके साथ ही साथ आपको इसमें आपको जिंक मिल जाता है, जो कि इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। किसी भी प्रकार का कोई भी इन्फेक्शन बार बार होने की समस्या होती है तो उनको यह दूर करता है। इसके साथ ही साथ यह बॉडी में हेल्दी मेटाबॉलिज्म को बनाए रखता है। ऐसा महसूस होना कोई भी चीज़ का खाना खाने के बाद टेस्ट का पता नहीं चलना, इस तरह की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ यह ब्लड के क्लोटिंग को होने से रोकता है। इसके साथ ही साथ आपको कॉपर अवेलेबल हो जाता है जो कि नर्वस सिस्टम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। देर रात तक जगे रहना, बहुत ज़्यादा चिंता की समस्या, एंजाइटी, डिप्रेशन की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी अच्छे से काम करता है। तो यह सभी कॉम्बिनेशन कंबाइंड होकर के अनेकों प्रकार की समस्या को दूर करने में काफ़ी अच्छे से काम करती है। बात करें इस दवा का क्या डोज है तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थी कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कन्फर्मेशन होता है। नॉर्मली इसे दिन में एक बार रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद ताज़े पानी के साथ आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दवा का डोज का कन्फर्मेशन और इस दवा के इस्तेमाल के बारे में डॉक्टर की देख देख में करें, किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। क्या नुकसान हो सकता है? अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, इस तरीके आपको नुकसान देखने को मिल सकते हैं, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। किसे नहीं लेना है? अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं या आपको किसी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था फेरोग्लोबिन बी ट्वेल्व कैप्सूल के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.